बच्चों गुड इवनिंग। कक्षा छः के सभी बच्चे जुड़ जाएं। कॉपी, कलम और बुक तीनों चीज़ लेकर सभी लोग अपने मोबाइल के साथ जो है बैठ जाएं। और आज जो है प्रश्नावली 10 बी हम लोगों को करना है। प्रश्नावली 10 बी से पहले हमने जो है सारी प्रश्नावली क्लास में बता दी हैं और बाकी जो 10 बी है वो आप अपना जो है हम बताते जा रहे हैं और जैसे बताएंगे वैसे ही आपको समझना है और साथ में अपने फेयर कॉपी पे लिखते जाना है। तो देखेंगे 10 बी का जो पहला वाला क्वेश्चन दिया गया है कि 9 के अभाज्य गुणनखंड बताइए। तो हमने जो है क्लास में आप लोगों को बताया था कि इस प्रकार से अभाज्य गुणनखंड बनाना है। तो सबसे पहला देखो क्वेश्चन दिया गया है कि 9 के अभाज्य गुणनखंड है ना, तो 9 के अभाज्य गुणनखंड बनाना है तो आप बनाइएगा कि 9 लिखना, कितने 9। तो पहला क्वेश्चन का जो ये आंसर आपको लिखेंगे 9 के अभाज्य गुणनखंड करेंगे तो देखो इसके 9 के अभाज्य गुणनखंड जो हो जाएंगे वो हो जाएंगे ऐसे लिख देंगे 9 अभाज्य गुणनखंड कितने हो जाएंगे 3 गुणे 3, बस 3 तिया में 9। तो इस प्रकार से इसके अभाज्य गुणनखंड हो जाएंगे। सवाल नंबर 2 देखेंगे तो सवाल नंबर 2 है आपका कि यदि किसी संख्या के अभाज्य गुणनखंड 2 कामा 2 और 3 हैं तो संख्या बताइए कौन सी होगी, है ना। तो कोई संख्या है जिसके अभाज्य गुणनखंड दिए गए हैं 2, 2 और 3, तो जो गुणनखंड होते हैं उनको हम लिखते कैसे हैं ये देखो। तो 2 नंबर सवाल में तुमको कैसे लिखना है, तो <clears throat> ये हो जाएगा अभाज्य गुणनखंड को तुम गुणा के रूप में लिख देना। तो ये हो जाएगा 2 गुणा में 2 और गुणा में 3, तो ये हो गया अभाज्य गुणनखंड। अब गुणा करने पर कितना आंसर आएगा, वो आएगा 2 दूना 4 और 4 तिया में 12, तो आगे इसको 12, तो संख्या कौन सी हो जाएगी बताओ भाई, संख्या हो जाएगी आपकी 12। कौन सी संख्या हो जाएगी 12। तो इसका आंसर ये हो, ऐसे लिख देना। इसके बाद सवाल नंबर तीसरा, सवाल नंबर 3 है। सवाल नंबर 3 कहता है कि एक संख्या के गुणनखंड 8 और 3 दिए गए हैं ना। सवाल नंबर 3 क्या कह रहा है कि एक संख्या, एक संख्या के गुणनखंड 8 और 3 हैं, उसके अभाज्य गुणनखंड बताइए। तो देखो 8 और 3 संख्या दी गई है, 8 और 3 गुणनखंड दिए गए हैं, तो संख्या क्या होगी बताओ। तो संख्या हो जाएगी आपकी 8 गुणे में 3, है ना। ये तो 8 गुणे में 3, ये संख्या मतलब आठ त्रुक चौबीस, आठ त्रुक चौबीस यानी सा-, चौबीस के ये गुणनखंड किए गए हैं। किसके किए गए हैं, 24 के। ये 24 के गुणनखंड किए गए हैं। अब आपको क्या करना क्या है, ये अभाज्य गुणनखंड बनाना है। इसमें देखो ये वाला जो है ये तो अभाज्य है, लेकिन ये जो 8 संख्या दी गई ये क्या है, ये भाज्य है, तो इसलिए हमको इसको अभाज्य कर देना। तो अभाज्य करोगे कैसे, तो 8 के जो है आपको अभाज्य गुणनखंड कर देना और 3 तो है ही पहले से, तो 8 के अभाज्य गुणनखंड करें तो इसके, इसके अभाज्य गुणनखंड हो जाएंगे 2 गुणा में दो और गुणा में दो, ये आठ के हो गया अभाज्य गुणनखंड। और बाकी तीन तो दिया ही गया है, तो ये आपको तीन साइड में लिख देना है। तो ये हो गया कितने, आठ गुणे तीन के अभाज्य गुणनखंड, तीन गुणे दो गुणे दो और गुणे तीन, इस प्रकार से आपको लिख देना है। इसके बाद देखो क्वेश्चन दिया गया है कि क्वेश्चन नंबर चौथा है कि यहाँ साठ के दो भिन्न भिन्न परम गुणनखंड वृक्ष दिए गए हैं, इनमें अज्ञात संख्याओं को अपने अभाज्य अभ्यास पुस्तिका पर लिखना है। तो जो अज्ञात है, है ना, देखो यहाँ से हमने आपको जो है गुणनखंड वृक्ष बना के जो है आपको बताया था, तो वो जो है आपको ध्यान देना है। देखो अभाज्य गुणनखंड वृक्ष है ना, तो देखो साठ के बनाए गए हैं, किसके, साठ के, तो इसमें साठ को किया गया छः दहम साठ, तो छः और दस ये दो हो गए गुणनखंड। इसके बाद देखो छः का गुणनखंड किया गया दो, तो छः के गुणनखंड हो जाएंगे दो और तीन, तो यहाँ पर तीन आपको भर देना, कितने भर देना, तीन, तो दो और तीन, तो ये आपका हो जाएगा दो और तीन, ये ध्यान रखना। तो इसमें तीन भर दीजिएगा। इसमें देखो दस है तो पाँच दूनी दस, तो पाँच इधर भरा ही है, दो इसमें भर दो, ठीक, ये किताब में भरा है पहले से, बाकी आपको समझना है कैसे भरना है। इसके बाद देखो यहाँ पर लिखा साठ, कितना लिखा, साठ लिखा है। अब तीस दूना साठ, तो यहाँ पर जिसके में नहीं बुक में भरा तो वहाँ पर क्या भर देंगे, दो भर देंगे, कितना भर देंगे, दो, तीस दूना साठ। अच्छा यहाँ देखो, ये देखो लिखा है तीस, अब तीस के दस इधर लिखा है ये गुणनखंड, तो दूसरा गुणनखंड क्या होगा, दस तिया में तीस, यानी तीन यहाँ पर हो जाएगा। और इसके बाद देखो दस, अब तीन ये तो अभाज्य गुणनखंड हुआ, ये भी अभाज्य गुणनखंड हुआ। और रही बात ये दस की जो है गुणनखंड करना है, तो दस के गुणनखंड कौन कौन से, पाँच दूनी दस, तो पाँच इसमें भर देंगे और दो इसमें तो भरा ही है पहले से, तो ये ध्यान देना, यहाँ पर कितना भरना, पाँच भरना, यहाँ पर दो भरना, तो पाँच दूनी दस, तो इस प्रकार से साठ के जो है अभाज्य गुणनखंड हो गए। अब देखो यहाँ पर क्या किया गया है कि आपको समझाने की कोशिश कर रहा है कि साठ के इस प्रकार से गुणनखंड भी हो सकते हैं और इस प्रकार से भी गुणनखंड हो सकते हैं। कुल मिला के गुणनखंडों की संख्या जो आएगी लास्ट में अभाज्य गुणनखंड, वो आपके बराबर ही होंगे। जैसे देखो इसमें दो, फिर तीन, फिर पाँच और दो आया है ना, तो उसी प्रकार से इसमें भी होगा दो, दो, तीन और पाँच, है ना, तो इस प्रकार से आपके अभाज्य गुणनखंड हो जाएंगे। तो अगला क्वेश्चन हम लोग करेंगे। अगला क्वेश्चन है चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या लिखिए, उसे अभाज्य गुणनखंड के रूप में लिखिए। ठीक, तो पांच अंकों की बताना है और सबसे बड़ी संख्या लिखना है, है ना। तो आपको क्या करना है कि पांच अंकों की सबसे बड़ी संख्या लिख लेना है। सवाल नंबर है आपका पाँच। सवाल नंबर पाँच है, कह रहा है कि हम्म, चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या, कितने अंकों की, चार अंकों की। तो चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या पहले यहाँ लिखेंगे कि चार अंकों की चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या, है ना, सबसे बड़ी संख्या। चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या कौन सी होगी बताओ। हमने कहा था कि जब सबसे बड़ी संख्या लिखनी हो और अंक दिए गए हो, चार अंक हो, पाँच अंक हो, तो उतनी बार नौ लिख दो। तो चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या कितनी हो जाएगी? नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे। ये आपकी क्या हो जाएगी? सबसे बड़ी संख्या हो जाएगी, है ना। सबसे बड़ी संख्या है चार, नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे, चार अंकों की सबसे बड़ी संख्या। अब इसको अभाज्य गुणनखंड के रूप में लिखना है। किसके रूप में? अभाज्य गुणनखंड के रूप में लिखना है। तो यहाँ पर आपको कैसे लिखना है ये ध्यान दीजिए। अच्छा, यहाँ पर लिखा है नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे, है ना। तो इसको जो है अभाज्य गुणनखंड करेंगे। तो दूसरा तरीका देखो कैसे हम करेंगे, ये ध्यान देना है आपको। तो नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे ये लिखा गया है। अब एक काम करिए, इसको जो है जैसे जिस प्रकार से भाग किया जाता है वैसे इसको भाग देना है। भाग देने के लिए देखो कैसे क्या करेंगे। पहले इसको देखो, पहली बात तो ये दो से कटेगा नहीं, ये ध्यान देना है। संख्या ये कटेगी किससे? तीन से कटेगी। नौ तीन से कट जाती है तो नौ तीन से कट जाएगी, इसको भी नौ तीन से काट दो। तो ये देखो नौ जो है किसमें, तीन तिया नौ, तीन हो गया। अच्छा इसमें देखो ये हो जाएगा फिर तीन तिया नौ, और ये फिर तीन तिया नौ, और ये फिर तीन तिया नौ। इसका मतलब तीन से संख्या हमारी पूरी पूरी कट गई। इसके बाद देखो फिर इसको काटो तो ये हो जाएगा तीन से काटो, तीन एक कम तीन, तीन एक कम तीन, तीन एक कम तीन, तीन एक कम तीन, ये होगा कितना? एक हज़ार एक सौ ग्यारह, एक हज़ार एक सौ ग्यारह। अब देखो ये संख्या जो है आपकी एक हज़ार एक सौ ग्यारह, ये लिखी हुई संख्या है। और ये संख्या बताओ जरा तीन से कटेगी कि नहीं कटेगी? तो देखेंगे तीन से कैसे कटेगी कि नहीं कटेगी, ये ध्यान देना है। तो ये संख्या तीन से आपकी नहीं कटने वाली है। क्यों नहीं कटेगी वो नियम हम नहीं लिखवाए हैं, कल की वीडियो में हम सारे नियम लिखवा देंगे। तीन से कौन सी संख्या कटेगी, कौन दो से कटेगी और कौन तीन से कटेगी, कटने वाली है। मतलब जितनी भी संख्याएँ हैं दो, तीन, पाँच और सात, इन सबके नियम लिखवा देंगे कि कौन सा नियम से संख्या कटेगी कि नहीं कटेगी, ठीक है। तो बाकी आज जो है कर लेते हैं, उसके बाद हम बता देंगे किस प्रकार से नियम लिखवा देंगे सबको। तो ये है देखो ग्यारह लिखा है, ये एक और दो तीन चार, चार अंक तीन से नहीं कटता है, इसलिए ये संख्या तीन से नहीं कटेगी, है ना। तो ये ध्यान देंगे और इसको हम किससे काटेंगे, अब ग्यारह से काट देंगे। किससे काट देंगे? ग्यारह से काट देंगे। तो ग्यारह से जब काटेंगे तो ये कट जाएगा आपका। देखो ग्यारह में पहाड़ लग जाएगा, इस ग्यारह में लगाओ तो ग्यारह एक कम ग्यारह, ये पूरा पूरा कट गया। इसके बाद जीरो लिखेंगे, फिर ग्यारह एक कम ग्यारह, ये ग्यारह एक कम ग्यारह और एक सौ एक, जब ग्यारह से हमने काटा तो ये कितना आया, एक सौ एक आया। इसके बाद हम क्या करेंगे, एक सौ एक का, क्योंकि एक सौ एक जो है हमारी क्या है, अभाज्य संख्या है, एक सौ एक अभाज्य संख्या है और ग्यारह भी अभाज्य संख्या थी, तो एक सौ एक को जो है एक सौ एक बार इसमें पहाड़ा लगा देंगे तो ये एक बार में कट जाएगा, ठीक। तो इस प्रकार से जो अभाज्य गुणनखंड हमारे हुए किसके, नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे के, ये आ जाएंगे। इस प्रकार से इसको लिख देना है नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे बराबर में कितना हो जाएगा? तीन गुणे तीन गुणे ग्यारह गुणे एक सौ एक, ये हमारे हो जाएंगे अभाज्य गुणनखंड। ठीक, तो नौ हज़ार नौ सौ निन्यानवे के अभाज्य गुणनखंड कितने हो जाएंगे? ये दो और दो चार, है ना, ये गुणनखंड हुई अभाज्य गुणनखंड। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर छः दिया गया है। देखो क्वेश्चन नंबर छः दिया गया है कि पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या लिखिए और उसे अभाज्य गुणनखंड के रूप में व्यक्त कीजिए। तो पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या लिखना है। तो सबसे छोटी संख्या लिखने के लिए क्या नियम होता है, सबको जानकारी होगी, है ना, किस प्रकार से सबसे सबसे छोटी संख्या लिखना है। तो छः नंबर क्वेश्चन दिया गया है, क्या है कि पाँच अंक की सबसे छोटी संख्या, पाँच अंक की सबसे छोटी संख्या, सबसे छोटी संख्या। तो पाँच अंक की सबसे छोटी संख्या जो होगी आपकी कितनी होगी? एक लिखो एक बार, है ना, और पाँच अंक हैं तो चार जीरो रख दो, कितने जीरो? चार जीरो। ये हो गई पाँच अंक की सबसे छोटी संख्या, है ना। देखो दो दो चार और एक पाँच, ये पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या कितनी आई है? दस हज़ार। कितनी है? दस हज़ार है। पाँच अंकों की सबसे छोटी संख्या कितनी है? दस हज़ार। अब इसको अभाज्य गुणनखंड के रूप में आपको व्यक्त करना है ना, अभाज्य गुणनखंड के रूप में <clears throat> लिखना है। तो इसको देखो कैसे लिखेंगे। ये लिखा है दस हज़ार, क्या लिखा है? दस हज़ार। इसको जो है भाग करेंगे, कैसे भाग करेंगे? देखो जीरो है लास्ट में तो दो से हमारा चला जाएगा इसमें भाग। देखो दो का पहाड़ा इस दस में लगाओ, तो दस में लगाओगे दो पंचे दस, पाँच आ जाएगा, और ये जीरो कितने बचे? तीन। कितने बचे? तीन जीरो लिख दो। इसके बाद फिर दो से इसको भाग करो, जो फिर दो से भाग करोगे तो देखो यहाँ लिखा है पाँच, तो पाँच में दो का पहाड़ लगेगा, दो दूना चार, और बचा कितना? एक। यहाँ पर दस हो जाएगा, दो पंचे दस, और दो जीरो इसमें बचे। इस प्रकार से करते चले जाएंगे। फिर दो से काटो तो दो एक कम दो, फिर दो दूना चार, और इसमें बचा एक, एक यहाँ पर दो पंचे दस, और ये जीरो। इस प्रकार से करते जाएंगे। फिर इसको दो से भाग करेंगे, फिर जब दो से भाग करेंगे तो देखो कितना आ रहा है। यहाँ देखो एक है, एक में पहाड़ा नहीं लगेगा तो बारह में लगाएंगे, तो दो का पहाड़ा बारह में छः बार, दो छंगे बारह, तो छः यहाँ लिख देंगे, और इसमें पाँच में पहाड़ा लगाएंगे दो का तो कितना कितनी बार जाएगा? दो दूना चार, और यहाँ पर बचा एक, दो पंचे दस। यहाँ देखो आ गया छः सौ पच्चीस, कितना आया? छः सौ पच्चीस। अब ये बताओ आपका इस ये छः सौ पच्चीस लिखा है, इसमें किसका पहाड़ लगेगा? क्या तीन का पहाड़ लगेगा? देखो छः और दो आठ, और आठ पाँच ग्यारह, ग्यारह तीन से कटता नहीं, अतः हमारी संख्या ये तीन से नहीं कटने वाली है, पाँच से लगाते हैं। पाँच से इसमें भाग लगाओ, पाँच एक कम पाँच, एक बचा पाँच दूनी दस, दो बचे पचम पच्चीस। तो इस प्रकार से इसका जो है भाग कर लेंगे। इस प्रकार से फिर इसको देखो पाँच से भाग करेंगे, क्योंकि तीन से कटेगा नहीं तो पाँच से भाग करेंगे, तो पाँच दूनी दस और पचम पच्चीस। अब क्या करेंगे, फिर पाँच से लगाएं तो पाँचम पच्चीस, और फिर पाँच से लगाएंगे तो पाँच एक कम पाँच। इस प्रकार से ये पूरा सॉल्व हो गया। और इस पर इस तरफ जो हमारे आए हैं ये हैं अभाज्य गुणनखंड। क्या है अभाज्य गुणनखंड? तो हम कैसे लिखेंगे देखो, अब लिख देंगे ए दस हज़ार के दस हज़ार के अभाज्य गुणनखंड है ना, दस हज़ार बराबर ऐसे लिख देना सबको, लिख देना दो गुणे दो गुणे दो, कितनी बार आया है? एक दो तीन चार, चार बार आया है, एक दो तीन चार बार। और पाँच कितनी बार आया है? एक दो तीन चार बार, तो पाँच भी चार बार लिख दो। ठीक, ये हो गया अभाज्य गुणनखंड। तो दस हज़ार ये सबसे छोटी संख्या है पाँच अंकों की, और ये अभाज्य गुणनखंड है, है ना। तो बस ऐसे ही आपको लिख देना है, इसी प्रकार से फिर कॉपी पे भी सॉल्व कर देना है सवाल को। अगला सवाल नंबर देखते हैं। सवाल नंबर है आपका सात। सवाल नंबर सात, सात सौ सत्रह सौ अट्ठाईस कितना लिखा है? सत्रह सौ अट्ठाईस के अभाज्य गुणनखंड भाग विधि द्वारा ज्ञात कीजिए। ठीक, तो ये बताया जा रहा है कि भाग विधि द्वारा किस प्रकार से ज्ञात करोगे, यह ध्यान रखना है। सवाल नंबर सात है कि सत्रह सौ अट्ठाईस के कितने, सत्रह सौ अट्ठाईस के अभाज्य गुणनखंड करना है, और अभाज्य गुणनखंड करना है वो कि भाग विधि से। किस विधि से? भाग विधि से। तो जब हम अभी बता रहे थे ये वाली विधि, ये जो ये वाली जो विधि है, है ना, ये अभाज्य गुणनखंड ज्ञात करने, ये भाग विधि है। कौन सी है? भाग विधि, क्योंकि इसमें भाग किया जा रहा है ना, दो से दस हज़ार को भाग कियो, फिर दो से पाँच हज़ार को भाग कियो, तो ये भाग विधि है। तो इसी प्रकार से इसको भी हम सॉल्व कर देंगे। ठीक, सत्रह सौ अट्ठाईस लिखा हुआ है, तो सत्रह सौ अट्ठाईस लिखो, इसको भाग विधि द्वारा हल करेंगे। देखो इधर भाग कर लो इधर, और उसके बाद लाके इधर गुणनखंड के रूप में लिख देना। तो सत्रह सौ अट्ठाईस लिखा हुआ है। अब ध्यान ये देना है कि सत्रह सौ अट्ठाईस को दो से भाग करेंगे, किससे? दो से, क्योंकि देखो इकाई का अंक कितना है, आठ है, तो ये दो से कट कट जाएगा, तो संख्या पूरी दो से कट जाएगी। तो दो का पहाड़ा हम लगाएंगे सत्रह में पहले, तो दो अठे सोलह, एक बचा दो छंगे बारह और दो चाकू आठ, इस प्रकार से आपका ये कट जाएगा। फिर इसके बाद देखो दो से भाग करेंगे इसको फिर, क्योंकि चार आया है और चार दो से कट जाता है, तो इस प्रकार से हम दो से भाग करेंगे, चार दूनी आठ, तीन दूनी छः और दो दूना में चार, तो ऐसे ही इसको फिर से भाग करो, तो दो से फिर भाग करेंगे, देखो दो दूना चार, दो एक कम दो और दो छक्के बारह, ठीक, दो एक कम दो और इसमें एक बचा और यहाँ होगा दो छक्के बारह। फिर इसको दो से भाग करो, तो दो से जब भाग करेंगे देखो दो एक कम दो, अब देखो यहाँ पर देखो एक, एक में पहाड़ा लगेगा नहीं तो हम इसको जीरो लिख देंगे, है ना, क्या लिख देंगे, जीरो लिख देंगे। और इसके बाद सोलह आ जाएगा, तो दो अठे सोलह, एक सौ आठ आ जाएगा, है ना, क्या आएगा, एक सौ आठ। इसके बाद फिर दो से भाग करेंगे तो ये हो जाएगा दो पंचे दस, दस में पहाड़ा एक में लगेगा ना, दस में पहाड़ा लगाएंगे दो पंचे दस और दो चक्कू आठ, ये चार, चौवन हो जाएगा। फिर दो से भाग करेंगे तो ये हो जाएगा आपका आ, दो में पहाड़ा ए पाँच में पहाड़ा दो का लगाना है तो दो दूनी चार और दो सत्ते चौदह, सत्ताईस आ गया। फिर इसके बाद अब देखो दो में पहाड़ा, दो का पहाड़ा सत्ताईस में नहीं लगेगा, है ना। तो अब कैसा पहाड़ा लगाएंगे, देखो सात और दो नौ हुए, नौ तीन से कट जाता है, तो इसका मतलब है तीन से आपकी संख्या ये कट जाएगी। तो तीन का पहाड़ा लगाएंगे, तीन नौ सत्ताईस, नौ आया जाएगा। फिर इसके बाद फिर तीन से लगाएंगे तो फिर तीन तीन नौ, और फिर तीन से लगा देंगे, ये पूरी संख्या कट जाएगी। जब तक एक ना आ जाए तब तक आपको क्या करना है, गुणनखंड करते रहना है। तो इसके अभाज्य गुणनखंड आ गए सत्रह सौ अट्ठाईस के अभाज्य गुणनखंड क्या बने, दो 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 दो, मतलब कितनी बार, एक दो तीन चार पाँच छः, छः बार आया है क्या, दो, और तीन बार आया है तीन। तो ऐसे लिख देना है सत्रह सौ अट्ठाईस के आगे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो गुणे दो, कितनी बार है, एक दो तीन चार पाँच छः बार, एक दो तीन चार पाँच, और ये छः बार हुआ। और इसके बाद तीन बार क्या लिखेंगे, तीन। ये हो गया क्या तुम्हारा, ये हो गया अभाज्य गुणनखंड। इसके सत्रह सौ अट्ठाईस के अभाज्य गुणनखंड हो गए, है ना। बाकी के सारे सवाल जो है हम कल बता देंगे। कल थोड़े से नियम लिखवाना है, और नियम लिखवाने के बाद यानी दो कब स-, कब कोई संख्या जो है दो से कटती है, कब जो है वो तीन से कटेगी, कब पाँच से कटेगी और कब सात से कटेगी, है ना। तो इन संख्याओं से कब संख्याएं कटती हैं, इसके कुछ नियम होते हैं, वो नियम हम लिखवा देंगे, उसके बाद बाकी सारे क्वेश्चन करा देंगे। तो सात नंबर तक सवाल आप लोग फेर पर लगा लीजिए, और उसके बाद जो है हम कल की क्लास में जो कुछ नियम लिखवाएंगे और बाकी के सारे क्वेश्चन करा देंगे, ठीक। तो आज की क्लास में बस इतना ही। तो कल मिलते हैं इसी समय सात बजे, सभी लोग आ जाना, और क्लास आपकी सात बजे रोज़ाना डेली होगी, ठीक है।